नमस्कार, रेसिपी मंत्रा में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पकौड़े। पकौड़े तो आपने कई प्रकार से बनाए होंगे और खाए होंगे, लेकिन आज हम इस पकौड़े को दाल से बनाएंगे और इस पकौड़े को आज हम चूल्हे पे बनाएंगे बिहारी स्टाइल। तो चलते हैं फटाफट से इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
दाल के पकौड़े बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 100 ग्राम मसूर दाल लिया है और दाल को भिगो के मैंने तीन चार घंटे के लिए रख दिया था और जो हमारा दाल है वो अच्छे से फूल गया है। तो ये दाल को मैंने पहले ही से धो के रख लिया है। तो अब हम चलते हैं दाल को पीसने के लिए और दाल को मैंने पानी में से छान के सिलबट्टे पे रख लिया है और इसे पीसने से पहले दाल को मैंने दो तीन पानी अच्छे से धो लिया था। तो अब हम इसे इस प्रकार से पीस लेंगे और इसे हमें थोड़ा दरदरा ही पीसना है, बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है और पानी का भी हम इसमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। पकौड़े बनाने का सबका अपना अपना तरीका होता है, मैं अपना तरीका आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। आपके यहाँ बिहार में इस पकौड़े को कैसे बनाया जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये हमारी जो दाल है वो पिस के तैयार हो गई है और इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। आप देख सकते हैं कि ये हल्का सा दरदरा है, हाथ में अगर आप टच करके भी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हल्का सा मैंने इसे दरदरा ही पीसा है। और अब हम इसमें डालने के लिए कुछ मसाले भी पीस के तैयार कर लेते हैं, क्योंकि पकौड़े जब तक चटपटे ना हो, तीखे ना हो तो मज़ा क्या पकौड़ों का। 10 से 12 लहसुन की छिली हुई कलियाँ लिया है मैंने। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्ची लिया है 10 से 12 मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार डाल सकते हैं। ये मिर्ची थोड़ी कम तीखी थी इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ। साथ ही साथ मैंने लिया है आधा इंच अदरक। इसे हम थोड़े छोटे पीसेस में काट लेंगे ताकि ये जल्दी से पीस जाए। और अब हम इसे पीस लेते हैं। और इसे पीसते समय हम ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। जब लगेगा कि मिश्रण हमारा ज़्यादा सूखा हो गया है, पीस नहीं पा रहा है, तब हम हल्का-हल्का इसमें पानी डाल के इसे इस प्रकार से पीस लेंगे। तो ये हमारा मसाला पीस के तैयार है और इसे मैंने बिल्कुल बारीक नहीं पीसा है, हल्का सा मैंने इसे दरदरा ही पीसा है ताकि जो इन मसालों का टेस्ट है वो हमारे पकौड़े में अच्छे से आ जाए। और बाकी चीज़ों को अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन से हमारे पकौड़े में एक तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े आकार का लंबे आकार में कटा हुआ प्याज। प्याज को डालने से पहले हम क्या करेंगे कि इस प्रकार से हाथ से मैश करते हुए डालेंगे ताकि जो प्याज का एक एक लेयर है वो अलग हो जाए। थोड़ा सा हम इसमें हल्दी डाल देंगे ताकि हमारे पकौड़ों को एक अच्छा कलर मिले। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालें। सभी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और ये जो हमारे पकौड़े का घोल है वो बनके तैयार है, यानी कि जो हमारे पकौड़े का मिश्रण है वो तलने के लिए बनकर तैयार है। और चलते हैं अब इसे तलने के लिए। तो अगर आप गैस पे बना रहे हैं तो गैस ऑन कर लें। थोड़ा सा मिश्रण डाल के चेक करते हैं। ये देखिए तेल में अच्छे बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब कि तेल हमारा अच्छा गर्म हो गया है। तो थोड़ा-थोड़ा मिश्रण हाथ में लेंगे और इस प्रकार से तेल में डालते जाएंगे। पकौड़े का जो साइज़ है वो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा छोटा और थोड़ा सा बड़ा रख सकते हैं। और मैं पकौड़े चपटे बना रही हूँ, आप चाहें तो पकौड़ों को गोल आकार में भी बना सकते हैं, तो जैसा आपको पसंद हो उस शेप में इसे बना सकते हैं। लेकिन अगर आप पकौड़ों को थोड़ा चपटा बनाएंगे तो क्या होगा कि ये अच्छे क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। इसे तलते समय गैस का आंच आप मीडियम रखिएगा। मैंने चूल्हे का आंच थोड़ा कम करके रखा है। अगर इसे तेज़ आंच पे तला जाए तो ये तुरंत ऊपर से लाल हो जाएंगे, लेकिन अच्छे क्रिस्पी नहीं होंगे। आपके यहाँ बिहार में इस दाल के पकौड़े को कैसे बनाया जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे उत्साह को और भी बढ़ाता है, जिसकी वजह से मैं आपके साथ न्यू रेसिपीज़ शेयर करती हूँ। पकौड़े हमारे नीचे से हल्के से सिक गए हैं, तो अब हम इसे पलट लेंगे और इसे हमें दोनों तरफ से अच्छा सुनहरा कलर आने तक तलना है। आप इन पकौड़ों को अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करें। चटनी की रेसिपी मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के एंड स्क्रीन में डाल दिया है। आप चाहें तो वहां से क्लिक करके देख सकते हैं। और ये हमारे पकौड़े अच्छे क्रिस्पी हो गए हैं, दोनों तरफ से ये अच्छे से तल गए हैं, अच्छा सुनहरा कलर आ गया है। तो अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। इसे निकालने से पहले हम क्या करेंगे कि जो तेल वाली छन्नी है उसे कढ़ाई के किनारे पे थोड़ी देर रोक लेंगे, ताकि जितना एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई में वापस चला जाए। ये हमारे कुछ पकौड़े तल के तैयार हो गए हैं खाने के लिए, और बचे हुए मिश्रण से भी हम इसी प्रकार से पकौड़ों को तल के तैयार कर लेंगे। पकौड़ों को बनाते समय बस हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है कि जब आप दाल को पीसें तो दाल में बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल ना करें, और जब आप पकौड़े तलें तो तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए, क्योंकि अगर तेल सही से गर्म नहीं होगा तो क्या होगा कि जो हमारे ये दाल के पकौड़े हैं ये अंदर काफ़ी ऑयल सोख लेंगे, यानी कि ऑयली हो जाएंगे हमारे पकौड़े और अच्छे क्रिस्पी भी नहीं होंगे, सॉफ्ट सॉफ्ट से पकौड़े होंगे। तो अगर आप भी इन सब बातों का ध्यान रख के बनाएंगे तो आपके भी पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी और चटपटे बन के तैयार होंगे।
और ये हमारे दाल के बहुत ही क्रिस्पी चटपटे पकौड़े बनके तैयार हैं। तो चलते हैं इन पकौड़े को एंजॉय करने के लिए। और आप इस रेसिपी को ट्राई करिए, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस रेसिपी को बनाते समय कोई भी समस्या है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में। तब तक के लिए बाय बाय।